नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है S KASIYAN यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में 2016 के बाद अब 2020 में हमें टीजीटी और पीजीटी यानी कि एलटी और प्रवक्ता की परमानेंट रिक्रूटमेंट देखने को मिली थी, लेकिन एक महीने पहले उस Notification को रद्द कर दिया गया था, जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया था। तो दोबारा से दोस्तों Notification को दोबारा से पब्लिश कर दिया गया है। कुछ पिछली बार के Notification में कुछ समस्या हो गई थी, वो क्या समस्या हुई थी वो भी मैं उस वीडियो में आपको बता चुका हूँ। तो नया Notification दोबारा से पब्लिश कर दिया गया है, यानी कि उत्तर प्रदेश में हमें दोबारा पीजीटी की परमानेंट रिक्रूटमेंट देखने को मिल चुकी है। तो आज की वीडियो में उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों, पिछली बार जो एक महीने पहले Notification आया था उसमें आपकी टीजीटी की भी रिक्रूटमेंट थी, यानी कि एलटी की भी आपकी रिक्रूटमेंट थी, लेकिन अब जो Notification आया उसमें केवल आपकी पीजीटी की रिक्रूटमेंट है। टीजीटी की भी रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी जब हम उत्तर प्रदेश में पीआरटी रिक्रूटमेंट की बात करते हैं तो वो तो आपको सुपर टेट के माध्यम से देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों, उत्तर प्रदेश में जो पीजीटी यानी प्रवक्ता की परमानेंट रिक्रूटमेंट निकली उसके बारे में बताने से पहले मैं आपको इस वीडियो को स्पॉन्सर Unacademy के बारे में बता दूं। दोस्तों, आप अपने सीटेट एग्जाम को अच्छे मार्क्स के साथ क्वालिफाई करने के लिए उसकी तैयारी Unacademy प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं, जिसमें आपको ऑनलाइन लाइव क्लासेस, एक बार सब्सक्रिप्शन लेने के बाद सभी टेट संबंधित कोर्स को एक्सेस कर पाएंगे, practice test, batch course, mentorship and guidance, आपका संपूर्ण Syllabus कंप्लीट कराया जाएगा, regular doubt clearing and answer writing session, live test series और स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्मेट में। इसी के साथ Aim CTET जनवरी 2021 जो कि आपका 21 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है, इसमें आपको science, CDP, SST, Sanskrit, English, Hindi, maths और ईवीएस की क्लासेस इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के माध्यम से देखने को मिल जाएगी। इसका डायरेक्ट लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी दोस्तों, आप हमारे Referral Code KasiyanTET का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन में 10% डिस्काउंट और फ्री लाइव क्लासेस को अनलॉक करने के लिए। यहाँ आप टेट प्लस सब्सक्रिप्शन प्लान्स देख सकते हैं, 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ्स और 24 मंथ्स के लिए। India's best educator for all subject, all batches, one subscription. इनसे संबंधित सभी इंपॉर्टेंट लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, इस रिक्रूटमेंट से संबंधित मैं आपको स्टार्टिंग में मेन मेन सारी बातें बता देता हूं, बाकी थोड़ी देर बाद तो मैं Notification के माध्यम से आपको सब कुछ बता ही दूंगा। तो सबसे पहली बात जो हमें उत्तर प्रदेश में रिक्रूटमेंट देखने को मिली है उत्तर प्रदेश सरकार के, यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार के स्कूल में आप उत्तर प्रदेश में शिक्षक बनेंगे। तो इस रिक्रूटमेंट में भारत का कोई भी नागरिक अप्लाई कर सकता है, चाहे वो उत्तर प्रदेश का मूल निवासी है, चाहे उत्तर प्रदेश से बाहर किसी भी केंद्र शासित प्रदेश या फिर किसी भी राज्य का मूल निवासी है। लेकिन दोस्तों, जब हम रिजर्वेशन कैटेगरी की बात करते हैं तो रिजर्वेशन कैटेगरी का लाभ केवल वही अभ्यर्थी उठा पाएंगे जो कि उत्तर प्रदेश के मूल निवासी है। उत्तर प्रदेश से बाहर का अगर कोई मूल निवासी है, वो S C, S T, O B C किसी भी कैटेगरी से है तो उसे जनरल कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। बाकी इस रिक्रूटमेंट में आवेदन भारत का कोई भी नागरिक कर सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों एलिजिबिलिटी की। तो ये पीजीटी यानी प्रवक्ता के लिए रिक्रूटमेंट के लिए, तो इसमें आपकी मास्टर्स डिग्री कंपलसरी है, आपकी एमए, एमकॉम, एमएससी कंप्लीट होनी चाहिए, तभी आप इस रिक्रूटमेंट में अप्लाई कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपकी बीएड कंप्लीट हो या फिर बीएड में आप अपेयरिंग स्टूडेंट हो, जरूरी नहीं कि आपने सीटेट या फिर टेट परीक्षा क्वालिफाई की हो, बस आपकी मास्टर्स डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। अगर आपकी बीएड कंप्लीट है तो आपको एक्स्ट्रा वेटेज देखने को मिल जाएगी। लेकिन जिन अभ्यर्थियों की बीएड कंप्लीट नहीं है, केवल उन्होंने अपनी एमए, एमकॉम, एमएससी कंप्लीट कर रखी है, तो वो भी अभ्यर्थी इस रिक्रूटमेंट में अप्लाई कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, जब भी आपको कहीं भी पीजीटी यानी कि प्रवक्ता की रिक्रूटमेंट देखने को मिले, चाहे यूपी में मिले, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई रिक्रूटमेंट देखने को मिले, चाहे दिल्ली में मिले, तो वहाँ पर प्लीज़ ऐसा कमेंट कभी मत करना कि सर हमने बीटीसी कर रखी है, डाइट कर रखी है, जेबीटी कर रखी है, क्या हम इस रिक्रूटमेंट में एलिजिबल नहीं है। तो डिप्लोमा वाले अभ्यर्थी कभी भी पीजीटी के लिए एलिजिबल नहीं होते, ठीक है। मैक्सिमम जो रिक्रूटमेंट आपकी उसमें आपकी मास्टर्स डिग्री मांगी जाती है, प्लस आपसे बीएड मांगी जाती है। लेकिन उत्तर प्रदेश में आपसे बीएड कंपलसरी नहीं है, जिन्होंने बीएड कर रखी है उन्हें एक्स्ट्रा वेटेज देखने को मिल जाएगी बस। जिन अभ्यर्थियों ने डाइट, जीबीटी, बीटीसी यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में डिप्लोमा प्राप्त कर रखा है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो आप इस रिक्रूटमेंट में अप्लाई कर सकते हैं और आपको डिप्लोमा का कोई भी फायदा इसमें देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हमारी पीजीटी की रिक्रूटमेंट है, ठीक है। बाकी उत्तर प्रदेश की रिक्रूटमेंट है, इसलिए दो तरह से आपको देखने को मिलेगी, एक बालक वर्ग में, एक बालिका वर्ग में, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश सरकार के दो तरह के आपको स्कूल्स देखने को मिल जाते हैं। अब पहली बात यह कि उत्तर प्रदेश में जो ट्वेल्थ क्लास तक के स्कूल होते हैं उन्हें इंटर कॉलेज कहा जाता है। तो इधर आपको बिल्कुल भी कन्फ्यूजन होने की है तो कॉलेज है। आप और जगह देखोगे, एग्जांपल के लिए दिल्ली देखोगे तो यहाँ पर ट्वेल्थ तक के जितने भी स्कूल हैं या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के कोई स्कूल है तो उन्हें स्कूल से कहा जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में उन्हें इंटर कॉलेज कहा जाता है, ठीक है। तो आप इलेवंथ और ट्वेल्थ के शिक्षक बनोगे क्योंकि ये रिक्रूटमेंट आपकी प्रवक्ता की है। तो दो तरह से निकली, एक बालक वर्ग में निकली, एक बालिका वर्ग में निकली है। अब जब हम बालिका वर्ग की बात करते हैं तो इसमें बालिकाएं भी अप्लाई कर सकती हैं और बालिकाएं बालक वर्ग में अप्लाई कर सकती हैं, लेकिन जो हमारे मेल कैंडिडेट है जो बालक वर्ग है केवल वो अपने बालक वर्ग में ही अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आपसे किसी भी तरह की परसेंटेज की डिमांड नहीं कही, मतलब आप बस क्वालिफाई होने चाहिए, जरूरी नहीं आपकी उसमें कितनी परसेंट आई है आपकी मास्टर्स डिग्री में। पहले इसमें इंटरव्यू होता था, अब इसमें इंटरव्यू भी नहीं, ठीक है। आपका इंटरव्यू भी खत्म कर दिया गया। एज लिमिट की बात करते हैं, 21 वर्ष कम से कम और 40 वर्ष से आपकी अधिक आयु नहीं होनी चाहिए। बाकी रिजर्वेशन कैटेगरी को उत्तर प्रदेश सरकार के अनुसार जो रूल्स दिए जाते हैं उसके अंतर्गत उन्हें छूट भी देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों Syllabus या फिर Exam Pattern की बात करूँ तो दोस्तों इस पर मैं एक अगली वीडियो ले आऊँगा जिसमें बिल्कुल अच्छे से आपको एक्सप्लेन करके बता दूंगा क्या आपका Selection process है, क्या आपका Syllabus है, कितना आपसे पूछा जाएगा, क्या आपका Exam Pattern होगा। बाकी जब नेगेटिव मार्किंग की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें आपके दो एग्जाम होंगे, एक प्री होगा एक मेन होगा। प्री की जब हम बात करते हैं तो उसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग है, बाकी जो आपका मेन एग्जाम होगा उसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और जो प्री में नेगेटिव मार्किंग है वो आपकी एक बटे तीन की है। तो बाकी की जानकारी दोस्तों मैं आपको ऑफिशियल Notification के माध्यम से दे देता हूँ। बाकी ये भी बता दूंगा कहाँ से आपको इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना है।
ये देख सकते हैं दोस्तों, ये Official Website है U P P C S dot U P dot N I C dot in, ठीक है। तो इसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो इधर आप देखोगे साइड में Notification वाला, ठीक है। तो इधर आपके आपको आना है और जैसे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे इधर दोस्तों आपको वैकेंसी की डिटेल सारी देखने को मिल जाएगी। इधर से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जो इधर आपको दिख रहा है बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो इधर से अप्लाई के सेक्शन पे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर आपको Notification डाउनलोड करना है तो व्यू एडवर्टाइजमेंट पे आप क्लिक करेंगे तो आपका इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो इधर से आप हिंदी और इंग्लिश किसी भी भाषा में Notification को डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम एक बार इंग्लिश में डाउनलोड करके देख लेते हैं।
तो इस तरह से आपका Notification डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इसमें ज़्यादा खास है नहीं, ठीक है। तो जो आपका ऑनलाइन जो सबमिट करने का प्रोसेस है वो आपका स्टार्ट हो चुका है बाईस बारह दो हज़ार बीस से, जो कि बाईस एक दो हज़ार इक्कीस तक चलेगा। लगभग एक महीने का आपको समय मिल जाएगा। बाकी तो दोस्तों मेन मेन सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको स्टार्टिंग में दे चुका हूँ। ये कुछ रिक्रूटमेंट के आपकी डिटेल्स हैं, ठीक है। पीजीटी यानी प्रवक्ता के लिए ये आपका स्टार्टिंग में मेल ब्रांच है यानी कि बालक वर्ग है, उसके नीचे फीमेल ब्रांच है यानी कि बालिका वर्ग है। तो आप इस Notification को भी डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे तो आप इधर से भी देख सकते हैं आपकी रिक्रूटमेंट की डिटेल्स है। सभी कैटेगरी वाइज दे रखी है। स्टार्टिंग में मेल की है और जब सेकंड वाला देखते हैं तो ये फीमेल की है, ठीक है। तो इस तरह से आपकी रिक्रूटमेंट निकली है। बाकी इधर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। पे स्केल भी दोस्तों आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, अड़तालीस सौ ग्रेड पे आपको देखने को मिल रहा है। तो मान कर चलो आपकी साठ पैंसठ हज़ार के आसपास आपकी सैलरी चली जाएगी स्टार्टिंग में लगते के साथ ही, ठीक है। काफ़ी अच्छा इसमें आपको पे स्केल देखने को मिल रहा है, तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब इसमें दोस्तों एलिजिबिलिटी की जब हम बात करते हैं तो मैंने आपको बताया था बीएड आपका कंपलसरी नहीं है, बाकी बीएड है तो अच्छी बात है। इसमें दिख रखा है कि शिक्षा शास्त्र, गृह विज्ञान तथा वाणिज्य को छोड़कर शेष विषय हेतु अधिमानी अर्हता, ठीक है। तो मतलब गृह विज्ञान छोड़ दो आप और वाणिज्य छोड़ दो और बाकी शिक्षा शास्त्र छोड़ दो, इसमें तो आपको बीएड की एक्स्ट्रा वेटेज भी नहीं देखने को मिलेगी। तो बस ये आपको दे रखा है, थोड़ा सा आपको देख लेना दोस्तों इस Notification को डाउनलोड करके आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बाकी सारी मेन की मेन इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। ये कुछ एलिजिबिलिटी आपकी दे रखी है क्योंकि आपकी मास्टर्स कंपलसरी है, बाकी किसी भी तरह की सी टेट या टेट एग्जाम की आपसे डिमांड नहीं की गई है। तो ये दोनों ही भाषा में आपको Notification देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई आप कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है। सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस Notification में मिल जाएगी और इस Notification को डाउनलोड करने का भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।